Jai Jinendra. dfi के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि chalisa क्या होती है। तो आइए शुरू करते हैं। chalisa जैन धर्म और हिंदू धर्म दोनों में ही एक बहुत महत्वपूर्ण तत्व है। chalisa शब्द हिंदी संख्या 40 से लिया गया है। chalisa एक भक्ति रचना है जिसमें किसी tirthankar, श्रद्धेय जैन धर्म गुरु या जैन परंपरा को समर्पित 40 छंद या दोहे शामिल होते हैं। ये श्लोक भक्तिपूर्वक स्तुति और विनती करने वाले श्लोक होते हैं। इनका बार बार पाठ किया जाता है या समूहों द्वारा उच्चारित किया जाता है। चालीसाएं भगवानों या तीर्थंकरों के महत्वपूर्ण कार्यों के साथ उनकी उपलब्धियों का भी वर्णन करती हैं। उदाहरण के लिए हनुमान chalisa में भगवान हनुमान के अद्भुत कारनामों का वर्णन किया गया है, जैसे सीता जी को ढूंढने के लिए समुद्र पार करके लंका तक छलांग लगाना इत्यादि। उसी प्रकार जैन चालीसाओं में तीर्थंकरों के महान कार्यों और उनकी शिक्षाओं पर प्रकाश डाला गया है। जैसे आदिनाथ chalisa में भगवान आदिनाथ के जीवन के बारे में बताया गया है और उन्होंने हमें ध्यान का महत्व कैसे समझाया है, साथ ही कैसे किसी को आहार की विधि न पता होने के कारण उन्होंने 6 महीने बिना भोजन के बिताए। हिंदू chalisa के ही समान इन जैन चालीसाओं का पाठ जैन भक्तों द्वारा उनकी पूजाओं के दौरान भक्ति के रूप में किया जाता है। इन कार्यों और गुणों का वर्णन करके चालीसाएं प्रेरणादायक आख्यान के रूप में कार्य करती हैं। वे हमें तीर्थंकरों द्वारा प्रदर्शित अनुकरणीय आचरण और गुणों की याद दिलाते हैं। उदाहरण के लिए हनुमान जी की अटूट भक्ति और साहस भक्त में निर्भयता और समर्पण जैसे गुणों को प्रेरित करता है। ये जैन चालीसाएं तीर्थंकरों की प्रशंसा करने और उनका आशीर्वाद लेने, उनके गुणों को बताने और अनुयायियों की भक्ति व्यक्त करने के साधन के रूप में काम आती हैं। इन्हें जैन धार्मिक समारोहों, त्योहारों के दौरान या दैनिक अभ्यास के रूप में जैन धर्म के आध्यात्मिक शख्सियतों के साथ संबंध को गहरा करने और श्रद्धा और भक्ति की भावना पैदा करने के लिए सुनाया जाता है। भक्त अक्सर प्रभु का ध्यान करते समय chalisa का पाठ करते हैं। इसका उद्देश्य श्लोकों में वर्णित दिव्य सद्गुणों का हृदयंगम एवं चिंतन करना है। उदाहरण के लिए जैन धर्म में पंच नमस्कार chalisa का पाठ करने वाला प्रत्येक भक्त तीर्थंकरों की ahimsa और सत्यता की शिक्षाओं को अपने जीवन में उतारने का प्रयास करता है। यदि आपको अब तक वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब करें। तीर्थंकर के सद्गुणों पर ध्यान केंद्रित करके भक्त अपने भीतर समान गुणों को विकसित करने का लक्ष्य रखते हैं। आत्मनिरीक्षण और आत्मसुधार की यह प्रक्रिया आध्यात्मिक विकास का एक मूलभूत पहलू है। जैन धर्म की कुछ सबसे प्रसिद्ध चालीसाएं हैं आदिनाथ chalisa, पद्मप्रभ chalisa, नमोकार महामंत्र chalisa इत्यादि। संक्षेप में चालीसाएं न केवल तीर्थंकरों की प्रार्थना करने बल्कि उनकी कहानियां और गुण बताकर भी आध्यात्मिक अभ्यास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। इसके माध्यम से भक्तों को इन श्रद्धेय विभूतियों के महान गुणों और धार्मिक आचरण का अनुकरण करने के लिए प्रेरणा मिलती है, जो अंततः उन्हें आध्यात्मिक विकास और नैतिक विकास के मार्ग पर मार्गदर्शन करता है। याद रखें, ये चालीसाएं केवल शब्द ही नहीं हैं, वे हमारे हृदय और परमात्मा के बीच एक सेतु यानी जोड़ने का कार्य करती हैं। वे आपको आपके आध्यात्मिक पथ पर प्रेरित और उन्नत करें। हमारी भगवान से यही मनोकामना है। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। हम जैनियों के बारे में और अधिक आकर्षक ज्ञान के साथ लौटेंगे। तब तक के लिए Jai Jinendra.